गोपीनाथ मुंडे की जयंती से पहले पंकजा मुंडे की भावुक अपील, वीडियो पोस्ट कर कहा। बीजेपी नेता पंकजा मुंडे ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर एक वीडियो पोस्ट कर कार्यकर्ताओं से अहम अपील की है। उन्होंने कार्यकर्ताओं से अपील की है कि 12 दिसंबर को गोपीनाथ मुंडे की जयंती पर बड़ी संख्या में गोपीनाथगढ़ में इकट्ठा होने के बजाय हम गोपीनाथगढ़ को गांव तक ले जाने की कोशिश करेंगे। पंकजा मुंडे ने गांव-गांव में गोपीनाथ मुंडे की जयंती मनाने की अपील की है ताकि युवा गोपीनाथ मुंडे की विचारों को समझ सके। नमस्कार, मैं पंकजा गोपीनाथ मुंडे हूँ, जो आज आपके साथ कुछ बातें साझा करने के लिए यह वीडियो बना रही हूँ। आपको मेरा विषय तो पता ही होगा, 12 दिसंबर आ रहा है। किसी प्रियजन के जन्मदिन को जयंती कहा जाना चाहिए। इस दुख को हम सब ने सह लिया है। मुंडे साहब की उपस्थिति हमारे लिए जितनी महत्वपूर्ण थी, उनकी अनुपस्थिति हमारे लिए उतनी ही दुखद है। हम पिछले 10 सालों से उस दुख को भूलकर उन्हें याद करने का काम कर रहे हैं। पंकजा मुंडे ने कहा कि जब मैंने गोपीनाथगढ़ बनवाया तो मेरा मानना था कि इसका महत्व गांव-गांव तक फैल जाएगा। आप देखिए, किसी भी पार्टी के किसी भी विचारधारा के नेता गोपीनाथ स्मारक पर जाते हैं और मुंडे साहब को प्रणाम करती हैं। जब से गोपीनाथ गढ़ बना है तब से आप दिल में दर्द लेकर 3 जून और 12 दिसंबर को बड़ी संख्या में इकट्ठा होते रहे हैं। इस अवसर पर हम अलग अलग सामाजिक कल्याण कार्यक्रम कर रहे हैं। हमने विकलांगों को सामग्री वितरित करने का कार्यक्रम किया है, लेकिन इस साल 12 दिसंबर से गोपीनाथ मुंडे की जयंती गोपीनाथगढ़ में मनाने की बजाय यह सोचा गया है कि गोपीनाथगढ़ को गांव-गांव तक ले जाया जाए। पंकजा मुंडे ने कहा कि मुंडे साहब की जयंती गांव-गांव तक मनाई जानी चाहिए। जिन युवा पीढ़ी ने मुंडे साहब के बारे में सुना है लेकिन देखा नहीं है, उन्हें पता होना चाहिए कि मुंडे साहब क्या थे। यह उन्हें प्रेरित करेगा और उनके दिलों में आशा की किरण पैदा करेगा। पंकजा मुंडे ने कहा कि ऊर्जा, आशा और प्रेरणा गोपीनाथगढ़ की नींव है। पंकजा मुंडे ने कहा कि जो भी गोपीनाथगढ़ आता है उसका स्वागत है, लेकिन मैं आपसे अनुरोध करती हूं कि आप शहर, गांव, बाड़ी और बस्ती जहां भी हो गोपीनाथ मुंडे की जयंती मनाएं। मुंडे साहब के विचार को कायम रखने का हमारा वादा है, इसलिए आइए अपनी एकता बनाए रखें। पंकजा मुंडे ने अपील की है कि गोपीनाथगढ़ गांव-गांव जाएं और मुंडे के विचारों को गांव-गांव तक पहुंचाएं।